शोसल मीडिया पर एक ख़वर आग की तरह फैल रही है और ख़वर ये है कि खिसारी लाल यादो का एगर्मेंट वाला विबाद जल्द ही खत्म होने वाला है जी हाँ खिसारी लाल यादो और ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन की बीच आपस में जूभी विवात चल रहा है वो पूरा मामला बहुत जल्द अब समाथ होने वाला है किसारी लाल यादो को दो साल के लिए जिस प्रकार से बात हो किया गया वो बंधन भी अपसमाथ होने वाला है और अब किसी भी म्यूजिक कमपनी से अपना गाना ला सकते हैं यह हम इसलिए भी कहपा रहे हैं क्योंकि पिछली दो-तीन दिन से शोसर मेडिया पर इस तरह की बात ही चल रही है कि सारी लाल यादो के तमाम करीबी यूटुबर्स उनके तरफ से दावा किया जा रहा है कि बहुत जल्द खुश खबरी सामने आ सकती है और वह खुश खबरी और उस दल्लत से कब तक बाहर निकलेंगे यह हम भी नहीं जानते हैं लेकिन मेरे पास एक विकल्प है और वो विकल्प है फिल्म हम फिल्म से आप लोगों का मनुरंजन करते रहेंगे और आप सब का दिल जीतते रहेंगे बागे हम आपको आगे की वीडियो में विस्तार स समझाते हैं कि आकिर हम ऐसा क्यूं कह रहे है कि खिसारी के आने वाले नहीं नए गानों की प्लानिंग पर बातस्यूत करते हैं और इस इंटरवियो में अखलेस कश्य बताते हैं कि कि सारे भाईया के बहुत सारे गाने पहले से शूट करके रख लिए गयते लेकिन वाले विवाद के चक्कर में हम लोग उस गाने को रिलीज नहीं कर पाएं इसके अलावा कि सारी भाईया के ऐसे और भी गाने हैं जो पहले से रिकॉर्डेट हैं लेकिन बहुत जल्द ही जादा दिन तक नहीं चल पाएगा क्योंकि जिन लोगों से विवाद हुआ है वो भी हमारे अपने लोग हैं वो लोग दिल के अच्छे हैं सारी बात बस एगो के चक्कर में फसी है लेकिन उमीद है कि सारा मसला जल्द ही नहीं पटने वाला है और बहुत जल्द ही आप सबको नई खुश खबरी मिलेगी इसका मतलब कहीं न कहीं यह निकाला जा रहा है कि हो सकता है कि सारी लाल यादो और ग्लोबल मुजिक यंक्षन के बीच आपस में कुछ बात चित चल रही है और इस पूरे मसले का निदान निकाला जा रहा है अपने नीज़े इंटर्वी में अ अधर बातचीत चल रही है और इसका सॉलुशन ढूंगने का प्रयास किया जा रहा है सबसे पहले तो आप कि सारी लाल यादो की पुराने और करीबी राइटर पावन पांटे का ये रिल लेखिए ये रिल पावन पांटे ने अपने फेस्बूक पर शेयर किया है इस्क्रे आप सोचने वाली बात यह है कि अगर किसारी अग्रमेंट वाले विवाद में बुरी तरह से फसे हैं तो उनका कोई गाना एंगल मुझे कंपनी से कैसे आ सकता है इसका मतलब कि कहीं न कहीं अंदर ही अंदर आग्रमेंट वाला विवाद धेरे-धेरे खत्म हो रहा है और ज दिख रहे होंगे पंकज राय चार्टेड अकाउंटेड हैं और इस तस्वीर को डालते हुए पाउंट पांडे कैप्शन में लिखते हैं कि महादेव बहुत जल्द गर्दा उड़ी लव यू किसारी लाल यादव पंकज राय अब ये सब देखने के बाद कहीं ने कहीं य ना कुछ रिकर्डिंग हो रहा है इसके बाद क्सारी का चाना क्यों डिल्ली जाना इसका मतलब यह है कि कहीं ने कहीं कि सारी आगर्मेंट वाले पूरे मसले पर पावन पांडी और पंकज राय के साथ दिल्ली में जाकर ग्लोबल मुजिक जंक्शन के मालिक से कुछ बातचित कर रहे हैं और इसका शॉल्यूसन ढूंड रहे हैं बाकि आपको क्या लगता है कि सारे दिल्ली क्यों गए हैं और क्या एग्रिमेंट वाला विवाद खत्म होने वाला है अपनी राय बताईएगा वीडियो को समात करते हैं मिलते हैं नए वीडियो में धन्यवाद